ओम साईं राम, आपका मेरे channel secret recipe with LAXMI में स्वागत है। आज हम आलू का इस्तेमाल करते हुए आलू का Crispy snacks बनाएंगे। पाँच मिनट में बनने वाला Crispy आलू snacks बच्चों को ही नहीं बड़ों को भी भाएगा। अब चलते हैं रेसिपी बनाने के लिए। मैंने लिए यहाँ दो आलू। आलूओं के ऊपर के छिलके निकाल के ले लेने हैं। दोनों आलूओं के छिलके निकाल के हो चुके हैं। अब उन्हें कद्दू किसनी से उनके स्लाइस निकालते हुए जाएंगे। इनके स्लाइस एक जैसे और पतले होने चाहिए। ये देख सकते हैं इनकी लेयर कितनी पतली है। एक बाउल लेंगे, उसमें ये आलू के स्लाइस पूरे डाल देंगे। इस टाइम पे मैंने ठंडा फ्रिज का पानी का इस्तेमाल किया है। इससे आलू का स्टार्च निकल जाएगा और ये तलते वक्त कुरकुरे बनेंगे। और इनका अब हम पानी निकाल लेंगे। एक्स्ट्रा पानी इसका फेंक देंगे और आलूओं को साइड में रख देते हैं। ठंडे पानी के वजह से आलू एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं, उनकी एक एक लेयर सेपरेट हो जाएगी। एक प्लेट लेंगे, उसके ऊपर आलू के जो हमने स्लाइस बनाए थे वो एक एक करते रखेंगे और उसके ऊपर हम टिश्यू पेपर रखेंगे, जैसे कि उनका जो एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाए। इस तरह फिर से हम एक बार फिर से रिपीट करेंगे। अब इसके ऊपर हमें कॉर्नफ्लोर स्प्रेड कर लेना है। कॉर्नफ्लोर को चारों तरफ से हमें फैला लेना है। इस snacks को और भी क्रंची बनाने के लिए इसके ऊपर हम आलू का और एक स्लाइस रखते हुए जाएंगे। डबल लेयर के वजह से ये खाने में और भी क्रंची लगेंगे। एक स्लाइस हाथ में लेंगे, उसका थोड़ा ऊपर नीचे लेवल करते हुए हल्के हाथों से उसको फोल्ड करते हुए जाएंगे। ऊपर का नी-, हिस्सा नीचे दबा देंगे और ये देख सकते हैं रोल हो चुका है। अब इसे लॉक करने के लिए हमने टूथपिक, टूथस्टिक का सपोर्ट लिया है। अब उसे हम प्रेस करके ले लेंगे। इसी तरह दूसरे आलू को उठाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह मैं आपको यूनिक रेसिपी बताती जाऊं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अब इसको लॉक कर दिया है। इस तरह आलू के सारे रोल बना के ले लेंगे। ये सारे रोल अब बन के रेडी हो चुके हैं। इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। एक पैन लिया है, उसमें फ्राई करने इतना तेल लेंगे। तेल गरम होने के बाद एक एक करके आलू के रोल्स डालते हुए जाएंगे। जितना हो सके एक दूसरे में चिपके ना, इसका ध्यान रखें। आपके कढ़ाई में जितना वो माप सकते हैं उतना ही डालिए। एक दो से तीन मिनट के बाद पलटेंगे। इनको थोड़ी देर और फ्राई होने देंगे। अब ये देख सकते हैं ये snacks गोल्डन ब्राउन हो चुका है, यानी टोटली फ्राई हो चुका है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे।
प्लेट में निकालने के बाद इसमें जो हमने टूथपिक डाला था वो निकालेंगे, या नहीं तो आप ऐसे भी खा सकते हैं। ट्विस्ट करते हुए इस snacks को इस टूथपिक से निकालेंगे। सारे टूथपिक से निकाल के हो चुके हैं। अब इनके ऊपर हम ब्लैक पेपर, थोड़ा सा नमक और चिली फ्लेक्स डाल के इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिना कोई झंझट के बस सोचा और बनाया Crispy आलू snacks.